सिलक्यारा सुरंग के अंदर फंसे मजदूरों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू कार्य युद्ध स्तर पर जारी है। सुरंग के अंदर 800 mm डायमीटर के ह्यूम पाइप आज फंसे हुए मजदूरों तक पहुँच सकते हैं। सूत्रों के अनुसार आज रात तक सभी मजदूर बाहर आ सकते हैं। बताया जा रहा है कि अब तक करीब 40 मीटर तक अंदर 800 mm व्यास के पाइप पुश किए जा चुके हैं और करीब 60 मीटर हिस्से तक पाइप पुश किए जाने हैं। इन ह्यूम पाइप्स के ज़रिए ही मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। हालाँकि अन्य पाइप विकल्पों पर यहाँ रेस्क्यू कार्य का दौर जारी है। सुरंग के ठीक ऊपर पहाड़ी हिस्से में हॉल बनाने के लिए डेढ़ किलोमीटर की सड़क तैयार होने के बाद ड्रिलिंग से जुड़ी सभी मशीन पहुँचा दी गई है। बड़कोट छोर से भी टीएचडीसी ने सर्वे पूरा करने के बाद सुरंग खुदाई पर काम शुरू किया है। एनएचआईडीसीएल के निदेशक अंशु मनीष ने बताया कि मजदूरों तक फ़ूड पाइप के ज़रिए खिचड़ी, दलिया इत्यादि भेजा जा रहा है। हालाँकि बीते रोज खिचड़ी पहुँचाने में असफल रहे। उत्तरकाशी से विनीत कंसवाल की रिपोर्ट।